मैंने कुछ ऐसा DIY रेमेडी ट्राई किया जिसकी वजह से मेरे बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा लंबी हो चुकी है कि मैं परेशान हो चुकी हूँ और सीधे पार्लर गई और वहाँ पे अपने बाल कटवा डाले। और अक्सर मुझे मतलब हर दो महीने के गैप में बाल कटवाने पड़ ही जाते हैं क्योंकि बालों की ग्रोथ बहुत फास्ट हो जाती है मेरी DIY रेमेडीज़ की वजह से। आप बोलते हो इतनी वीडियोस क्यों बनाते हो बालों की, क्योंकि इतनी रेमेडीज़ है जो मैं लगाती हूँ जिसकी वजह से बालों की लेंथ रुकती ही नहीं है। वो सच में कहावत है ना, ये लगाओगे तो बाल इतने लंबे हो जाएंगे कटवाने पड़ेंगे। मेरे साथ तो यही हुआ। ये देखो कितने सारे बाल मुझे कटवाने पड़े और ये अक्सर कटवाने पड़ते हैं। प्रेगनेंसी हुई, मेरी डिलीवरी हुई, थायराइड हुआ, ये सारे ऐसे मेजर रीजंस थे जिसकी वजह से लोगों के बहुत ज़्यादा एक्सेसिव हेयर फॉल होते हैं। इनफैक्ट मेरे भी कई बार हेयर फॉल हुए और बहुत ज़्यादा हुए, बट then again मैं अपनी रेमेडीज़ जब भी लगा लेती हूँ, अच्छे से थरली फॉलो कर लेती हूँ उन रेमेडीज़ को, तो बालों की लेंथ और भी ज़्यादा लंबी हो जाती है, बाल जड़ों से और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, वॉल्यूमिनस हो जाते हैं। आप देखो पहले के मेरे बाल और अब के बालों में कितना ज़्यादा वॉल्यूम ऐड हो चुका है, कितनी ज़्यादा length, density, number of hair, number of hair count बहुत ज़्यादा है। आप देख रहे हो, ऐसा नहीं है कि मैं कंघी करती हूँ तो मेरे कंघी में बाल टूट के नहीं आते, ऑफकोर्स आते हैं, हेयर फॉल होना बहुत नॉर्मल है, लेकिन अगर आपका हेयर ग्रोथ ना हो वो एक प्रॉब्लम बन जाती है। लेकिन मेरा हेयर ग्रोथ हमेशा होता है और अच्छी स्पीड से होता है। एक तो नॉर्मल नेचुरल प्रोसेस है बालों के टूटने का और हेयर ग्रोथ का, वो तो होता ही है, लेकिन अगर ये प्रोसेस थोड़ा इम्बैलेंस हो जाए, बाल टूटे बहुत ज़्यादा और उगे कम, या जो बाल उग रहे हैं उनमें ब्रेकेज बहुत ज़्यादा आ जाए तो प्रॉब्लम हो जाती है। मुझे ये सारी प्रॉब्लम्स का सामना नहीं करना पड़ता है। इनफैक्ट कितनी लड़कियां होती हैं जिनकी थायराइड होती है या प्रेगनेंसी होती है, डिलीवरी होती है, बेबी होता है, कहते हैं बच्चे के दांत आते हैं तो बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है। सो ऐसे में भी मेरे भी होते हैं, लेकिन मैं देन कंट्रोल कर लेती हूँ, अपनी रेमेडीज़ को ट्राई कर लेती हूँ, कुछ सूट नहीं करती तो मैं चेंज कर लेती हूँ फटाफट से। तो इसीलिए कुछ रेमेडी अगर आपको सूट नहीं करती तो मेरी ये वाली रेमेडी ट्राई करो, बहुत नेचुरल है एंड डेफिनेटली आपको सूट करेगा। बीच में जब मेरा हेयर फॉल होने लग रहा था, ये विंटर की वजह से स्पेशली सर्दियों में बाल बहुत फ्रीजी और बहुत गंदे हो जाते हैं, तो ये रेमेडी आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत ईजी है। पहले बालों में अच्छे से कंघी कर लेना, बालों को दो हिस्सों में डिवाइड करना, थोड़े थोड़े बालों का हिस्सा लेना, चौड़े दांतों वाली कंघी लेना और धीरे धीरे कंघी करना। प्लीज़ यार कंघी ढंग से करोगे ना तो ज़्यादा बाल टूटेंगे नहीं। दिन में दो बार कंघी करना, सुबह उठ करके और रात को सोने से पहले। बाल उलझेंगे तो टूटेंगे, ठीक है, तो उलझने मत दो बालों को। और फिर ये वाला हेयर टॉनिक लगाओ। मेरे बहुत सारे शॉर्ट्स की वीडियोज़ में मैंने आपके साथ शेयर किया कि मैं कैसे DIY hair tonic specially हर संडे संडे में लगाती हूँ अपने बालों में। सो मेरे बालों को ये बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग और वॉल्यूमिनस बनाए रखता है। इसको बनाने का तरीका बहुत आसान है, लगाना मतलब आप, आप ड्रॉपर से लगा लो, फिंगर से लगा लो, कॉटन से लगा लो, अच्छे से बालों में लगा करके मसाज करके छोड़ दो एक घंटा। उसके बाद देखो ये कैसे आपके स्कैल्प में जा कर के वर्क करता है, रूट्स के ऊपर ये डायरेक्ट वर्क करता है, जिसकी वजह से आपके हेयर ग्रोथ बहुत फास्ट हो जाती है। जो आपकी जड़ें सो चुकी हैं या डेड हो चुकी हैं उनको रिवाइव कर देता है और बालों की लेंथ काफ़ी अच्छी करता है। चलो इस हेयर टॉनिक को कैसे बनाना है वो देखते हैं। तो एक पैन में एक ग्लास पानी ले लीजिए, उसको अच्छी तरीके से उबाल दीजिए। मैंने यहाँ गैस पे नहीं रखा क्योंकि मुझे शूट करना था, तो मैंने बॉइलिंग वाटर लिया है। आप गैस के ऊपर रखिए, दस मिनट तक पानी उबालिए और ये डालिए आप उसके अंदर हिबिस्कस और मेथी का पाउडर। मैंने Alps Goodness का डाला है, आपको जो अच्छा लगता है वो डाल सकते हैं, लेकिन ये मैं यूज़ करती हूँ और इससे मुझे अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसका लिंक आप बोलोगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वो ट्राई कर सकते हो। एक चम्मच आप गार्लिक होता है ना लहसुन, उसका जूस निकालो एक चम्मच सिर्फ और उतना ही डाल दो। बाल अगर थोड़े छोटे हैं तो आधा चम्मच ले लो, मेरे इतने लंबे बाल हैं तो मैंने एक चम्मच लिया। ये इसलिए लिया है क्योंकि एक्सेसिव अगर हेयर फॉल आपका हो और एक्सेसिव डैंड्रफ हो रहा है तो बहुत अच्छा क्योर करता है। अदरवाइज ये हिबिस्कस पाउडर और जो मेथी पाउडर लिया है ना, ये भी बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। सो, 10 मिनट हिबिस्कस पाउडर और मेथी पाउडर को उबाल दो इस तरीके से पानी में। उसके बाद थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख दो। जब ठंडा हो जाएगा ना तो पाउडर नीचे बैठ जाएगा, पाउडर की सारी गुणवत्ता पानी में ट्रांसफ़र हो जाएगी। अब उस पानी को अच्छी तरीके से छान करके ले लो, किसी भी स्प्रे बॉटल में या नॉर्मल कटोरी में आप डाल दो और ये आपका DIY hair growth tonic तैयार है। इस टॉनिक को आप या तो इस तरीके से ड्रॉपर से लगा लो या स्प्रे करके बालों में लगा लो या फिंगर से लगा लो और एक घंटे बाद अपने बाल धो लो, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे आपके बालों में कितनी अच्छी शाइन आती है, आपके बालों में जितने भी डैंड्रफ होते हैं वो गायब हो जाते हैं। इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये आपके बालों की जड़ों को एकदम बूस्टअप कर देता है और बाल ग्रो करने के लिए मजबूर कर देता है। और फर्स्ट वॉश में ही आप देखोगे, जब आप पहला वॉश करोगे ना, आपके पहले बाल बहुत ज़्यादा टूटते होंगे। फॉर एग्जाम्पल पचास बाल भी टूटते होंगे ना, तो ये वाला रेमेडी ट्राई करने के बाद, हेयर वॉश करने के बाद बाल सूख जाए, फिर कंघी देखना, हार्डली तीन चार बाल आपके टूटेंगे। मेरा ऐसा एक्सपीरियंस रहा है और मेरे रिकमेंडेशन में जितने लोगों ने ट्राई किया है सबका यही एक्सपीरियंस रहा है।
बात करें DIY hair tonic के इंग्रेडिएंट की, तो इसके अंदर जो हिबिस्कस और मेथी पाउडर हमने डाला है ये एक्चुअली एक NATURAL मेडिसिन का काम करता है। और ये कोई आज की रेसिपी नहीं है, ये बहुत टाइम से, सदियों से हमारे आयुर्वेदा में मेंशन है इसके बेनिफिट्स फॉर हेयर और कब से इसको अलग-अलग तरीक़ों से लोग यूज़ करते हैं। लोग आप चाहें तो इसका पाउडर का आप मास्क बना के बालों में एज अ कंडीशनर भी यूज़ कर सकते हो, उसको DIY as a shampoo भी यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैंने DIY hair tonic का इस्तेमाल आपको बताया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया हुआ है।
एंड गाइस, Purplle पे न्यू लुक सेल चल रहा है जो कि 6 तारीख से
सेल स्टार्ट हो जाएगी पर्पल डॉट कॉम पे और 8 जनवरी को आपको देखने को मिलेगा buy one get one sale on Alps Goodness products. जितनी भी चीज़ें लो एक के साथ एक आपको फ्री मिल जाएंगी। सारी डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दी है। ये हेयर टॉनिक, मेथी पाउडर, हिबिस्कस पाउडर की मदद से आप बनाइएगा। बालों में लगाना हर उम्र के लोग लगा सकते हैं, गर्ल बॉय लगा सकते हैं। हेयर वॉश के पहले आप लगा लो, 1 से 2 घंटे पहले लगा लो, बहुत अच्छा वर्क करता है। आप चाहो तो पूरी रात भी इसको बालों में लगा रहने दो and next day hair wash कर लो। जहाँ पे आपको गंजेपन की ज़्यादा शिकायत है वहाँ ड्रॉपर से थोड़ा सा आप डालो या फिंगर से थोड़ा सा आप वहाँ लगा दो, कंसनट्रेटेड फॉर्म में, बहुत स्ट्रॉन्ग है ये।
तो वही लगा करके छोड़ दो और नेक्स्ट डे भी वॉश कर सकते हो, लेकिन वॉश ज़रूर कर लेना, एक दिन से ज़्यादा इस हेयर टॉनिक को रखना नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है ये और तेज़ी से आपको आपके बालों में हेयर ग्रोथ देखने को मिलेगा और तेज़ी से हेयर फॉल स्टॉप हो जाएगा।
ठीक है?
आपने खुद देखा कि मैंने किस तरीके से इस DIY रेमेडी को बनाया, लगाया और आफ्टर रिजल्ट भी आप देख रहे हो बालों में कितनी अच्छी शाइन आई है, बाल कितने वॉल्यूमिनस लग रहे हैं। डेली लगाने की वजह से मेरे बालों की लेंथ इतनी बढ़ती गई, सो इसीलिए मैंने सोचा मैं आपके साथ भी शेयर कर।
आप इस
इस रेमेडी को ज़रूर लगाना अगर excessive hair fall, excessive dandruff का शिकार आपके बाल हो रहे हैं तो, और मुझे इसका रिजल्ट मुझे ज़रूर बता के जाना, मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार करूँगी। Thanks for watching, I will catch you again, till then bye guys, take care.